तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हεις वीडियो में जो पुराने विटमन का रोड रहता है उसे हम नए विटमन जुब रिपेर करते हैं तो उसका प्रोसेस क्या होता है तो सबसे पहले जो हमारा पुराने विटमन रहता है उसे जिसीवी के द्वार उखाड़ दिया जाता है और एक पिलेन में लाने की कोशिस रहती है यह MDR रोड है अगर आप सिविल इंजियर होगे तो जरूर आपको पता होगा MDR रोड क्या होता है Major District Road जो एक डिस्टिक से दूसरे डिस्टिक को जोड़ती है तो चलिए देखते हैं रोड का न्यू बिटमन लेयर कैसे बिचाया जाता है पुराने रोड पे तो जितने बिटमन का लेयर आता है पुराना वाला डेप्ट में उतने डेप्ट को हम G-CV के द्वारा उखाड देते हैं जैसा कि यह आप लोग देख सकते हैं G-CV से उतनी गहराई के अंदर जो पुराना रोड आता है बिटमन को इसे उखाड रहे हैं और जो यहां छोटे मोटे गड़े राते हैं ना बिटमन के रोड में बन जाते हैं पुराने जो रोड पर गड़े बड़े बड़े हो जाते हैं उन में Tynो डूड्या जाता है यही होता है जो आप लोग देख रहे हैं यही वही ह Marriage के द़ूरा जो सॉडढ की चड़ाय होती है उसको एख लेबल में तयार कर देते हैं और गड़े में जो GSB या WMM गिरा हैं उसे एक लेबल में ला देते हैं और सड़क पट्टी भी इसे के दोरा तयार करते हैं रोड पर ग्रेडर चल जाने के बाद उस GSB या WMM पर रोलिंग भी करते हैं तो रोलिंग को हम यहां पर जो कर रहे हैं 40 टंड के प्रेसर के दोरा और 4 बार रोलिंग किया जा रहा है तो रोलिंग अराम अराम करते हैं और ग्रेडर मसीन दोरा जितने भी गड़े राते हैं एक लेबल में ला देते हैं तो यह हो जाता है हमारा रोड का जो चौनाए रहता है वो एकदम maintain बन जाता है आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या कर रहे हैं तो आप लोग को बता दे ये WMM का जो paper machine द्वारा depth दिया गया है जितना वही major करते हैं ये matrix की तरफ सोते है PW विभाग से जो major करते हैं यहाँ पे हम paper machine द्वारा जो WMM बिचाया गया है उसका वीडियो नहीं लापाएं है तो अगली वीडियो माप लोग को paper machine द्वारा जो WMM बिचाया जा रहे है उसको हम जरूर दिखाएंगे और इसका यहाँ पर जो depth दिया जा रहा है WMM का वो 10 cm है यानि 100 mm ये जो हमारा gauge जिसे जो जिससे ये major करेंगे ये gauge rod है जो और इसी gauge rod दारा हम WMM जो बिचाया है इसका depth मेजर कर देते हैं ये कई मतलब 4-6 जगां मेजर करते जाते हैं जगा जगा पर इसके बाद जब ये WMM बिचा देते हैं इसके भी अच्छे से rolling कर देते हैं और हमारे road जो होता है एकदम अच्छे से दिखने लगता है यहाँ पर हमारे दोस्त जो साथी हैं वो rolling करने के बाद यहाँ पर गड़े ख़र रहे हैं जो थोड़ी परेसानी हो रहे है क्योंकि ये पक्का हो जाता है कुछ समय बाद क्योंकि इसमें कुछ मास्ता में सिमेंट भी मिला रहता है डबलू यहाँ जो होता है और rolling करने के बाद यह लगभग 900 यहाँ रह जाता है तो 900 यहाँ तक मानने रहता है आगे का road प्रोग्रेस हमने इस्ट वीडियों लाएंगे आप जूड़े रहे हैं